इस घर से दो निकल गया था लेकिन गर्मी इतनी खत्रनागा ना कांटिनियो इसी चल रहा है लेकिन फिर भी फिर भी इतनी गर्मी है इतनी गर्मी कोई कम जदे नहीं और यह सामने आप देख सकते हैं यह है टीवी टावर मझे जमू में जैसे मैंने आपको पुंच में दिखाया था वैसी यह जमू का टीवी टावर है अब भी इस जगह कभी इस जगह कभी इस जगह कभी इस जगह कभी दोन जाद लोडिंग चल गज़ती है कब बहुत बड़ा करहा है यह तो हफिए करें सब्सक्राइब अब आज के दिन की हमारी शुरुआ पर एक गर से अभी मैं रेडियो गया हूँ कि आज मैं को छुटी है तो मैंने का दिन में दो काम है क्योंकि एक काम सबसे पहले है मुझे गर में टाइल्स पेनी है तो वहां पर जाएंगा आए टाइल्स लेंगे पुटी देखिए हूइए पसाज जाना लेना वर गर बेजनी है और एक काम को रहा है पर इसके गज़ाए लिदी की lot li तो अब ही निकलते हैं हम पटफट करते हैं बेख़स करने के बाद निकलते हैं दिन की शुरुबात करते हैं मातरानिती का नाम लेके जै माता जी और साथ में एक मुझे कल परसू परसू मौर्नी की एक न्यूस पादे थी कल मैंने व्लॉग बनाया नहीं तो मैं आपको बता अच्छी वीडियो कुनाते थी यार क्या मतलब निदारा तरद देखने का तो कल मैंने उनके दूसरा चैनल देखा एक आमे माजीद वुलॉग्स करके चैनल है तो वो उन्हें नहा क्रेट किया और उसके एक दिन में ही कितने व्यूस मतलब सिस्क्राइबर होंगे एक लाग सब्सक्राइबर हो उसके एक लाग तो गाइस समझ सकते कि उनकी फैन फॉलॉइंग कितनी अच्छी है और अब मलब अच्छी अच्छी फैन फॉलॉइंग स्थी तभी इतरा जल्दी हो ग्रो कर बाएं तो स्पोर्ट करो उनको ही जाके जाए गाइस साथ हमें थोड़ी अब निकलते हैं घर से तो मिलते हैं आपको रास्ते में जहां पर हम टाइप लेंगे अभी करते हैं फटाफट ब्रेकर से निकलते हैं तो गाइस घर से दो निकल गया था लेकिन गर्मी इतनी खतर ना कांटिन एसी चल रहा है लेकिन फिर भी फिर भी इतनी गर्मी है इतनी गर्मी नीजी इतनी होनी चाहि dokładू जूनने थे जूने फिनुसे में तो छे यह साथ मिनट जैसी या रोड बंगी है न अब यहाँ से सीधा तक रोड बनी वी है यह वी कहां दो किलो मिनट तक बन गी ही है तो अब मेशीन दिवाना तक आपको रोड आशी दिखेगी बिल्कुल आशी दिखेगी कोई कम जादा नहीं और यह सामने आप देख सकते यह है टीवी टावर जमू में जैसे मैंने आपको पुंच में दिखाया था वैसी यह जमू का टीवी टावर है तो आप ही मैं जा रहा हूँ पुर्खु एक तो दीदी के गर भी जाना है और वहां पर मैंने एक जगा टाइल्स देखिवी है अच्छी वाली जैसे तो जमू मे एसी रोड पुंच तक बनेगे ना तो मेरे गर में सिर्फ हाल्डी थ्री टू फॉर ओर्स त्री टू फॉर्वर मजब साढ़े तीन से चार गंटे इस से जाद है नहीं मैक्सिमाम साढ़े तीन गंटे और मिनिमम तीन गंटे तो आप गर पहुंच आओगे तो आपी तो चल हो । पर घंटे मंटेने चलती है इस रोड पर यहां पर यहां से चाल दूंगा पूल बन रहा है यह वजह को तो और यहां पर मैं डे तरफ गाड़ी को पारक करते आगे तो फिर चलते हैं टाइलवली शॉप्स पर dare तो यहां पर दिखाता हूं को टाइल्स क्या चीज है या क्या क्वालिटी है मतलब की एक नंबर क्वालिटी लगती है और मुझे जो पसंद आई है वो मैंने देख लिए हैं भी अब आपको नेक्स्ट भी दिखाता हूं कि यह वाउच पिशनिट्स के लिए है सबसे प्यारी मुझे यह विल लगी है तो टाइल्स तो यार लाजवाब है पैसी भी लाजवाब हैं टाइल्स तो हैं बाकी अब देख सकते हूं यह वाश्रूम यह मैंने स्लेक्ट किये वाश्रूम के लिए और स्लेक्ट सबसे पहरी यह वली टाइल्स भी है लेकिन यह रगती बहुत काम है और यहां पर बुगवाण जे कि सबकी है जितनी वे आप देख सकते हो तनी काम जितनी वे देख सकते हो तनी काम है और यह वली भी यह वली भी यह वी और सारी प्यारी है यह जितना प्राइस सफ हैंगो उतनी से ही मिलेंगी और मैंने तो अपनी स्लेक्ट कर ली वह चलते हैं और यह सबसे और गई अब निकलता हूं इसके बाद बाक्ली काम बेख ते हैं तो फिर जाता हूं निकलता हूं तो मिलते हैं आपको रास्ते में थोड़ देल में कि छी में कब दिया दो कि अ में कि बीज। कि बीज। कि अ में के सब की इंव है अको रहारी क्ड़ी है बोलब कि यस ठखागी कि आट लोडिंग पाइश अल रहा है कभी इस जगह कभी इस जगह तो अब दोनों जगह लोडिंग चलती है इसका बहुत बड़ा क्राउन है यार अब यह तो सिर्फ टाइल्स का है मार्बल का नहीं है तो अब यह तीन जगह से लोड हो चुका है अब चोटी जगह लग रहा है फिर वापिस वहां पर लगना है क्योंकि टाइश अलग है अलग नकलते हैं बाइश गुलाले मां।arna स्क्ष्राइब लोड कर लोड में तक बहुत है है तो अब हुआ आइस-क्रीम तो कैसे शुरू हो गया है क्यसे कान जाई हो आथकाई-बेरिया बबबल बाड तो गया है बहुत है घ्रमी नहीं यह दिसक्रिक्त है इसे क्या हालत होगी और इजे रिखो ये तो नंद ले रहा है भाई आए रखे अनो आइसक्रीम खा रहा है क्यों सी वली है मूल वली तो मैंने लाई थी मैं सुझा पिगल दाए लेकर पगवडे इसके लिए पता था कि भी एक दम ठीटा था खाने के लिए उठा है एक दम क्यों विखो झाने के लिए बोल आ और बोल दे गई आ दो इस बोलो स्कूल गया न अभी आया है तो यह स्कूल से भी होकि आ गया तो चलो 10 मिंट बीट करते हैं इसको निकलना है मुझे 2 दिन काम हो रहे हैं अभी मसना एक काम खतम हुआ है टाइल से लगागे बेजी हैं अब बैजी हैं जर्च ग्रारा है इसे पूल पूल आगर्मी में तो चलो विलते हैं आपको निकलते ह गाली निए निकल गया हो आपी सो टॉटिस मैं यहां से ली यहां से लियें और एचिएन वाड़ से यहां से टाइल ले लियें टाइल बजवा भी थी अठो लोड़ दराएं फिर दीधी कहर चला गया ताना खाया हो आपे तसमें रुखा भी वापी सा गया इतना पसीना इतना हद से जएता है इतनी गरमी आज तक नहीं मैंने कि जितनी आज गर्मी है मैंनुक þटरनाक वगर्मी है आज तक वैए तक यह तक तक है अभी जा रहा हूं मुठी चुर्शिजा है क्या कॉआप फेंक काम है वह भी ख़तम करते है। फिर उसको मुझे रियाडी जाना है रियाडी से फिर शॉप पे जाना है फिर रेस्ट करेंगे जाके शॉप पे आप तब तक ये काम खदम करते हैं फिर मिलते हैं आपको राम से शॉप पे और यहां पे देखो ये फरनीचर वाल्ड खुला हुआ एक इस बंदर ने पूरी बिल्डिंग रखी हुए यार पूरी बिल्डिंग इसी की है और रेंट पे नहीं होगी अपनी बिल्डिंग है तब ही और यहां पर आगे दुमाना का नाका नाका क्रास करते हैं कि इसमें शीट वेल डाली हुए है तो गैज अभी शॉप पे पहुंच गया था लेकिन आज थोड़ी सेथ कराब होगी तो कि दिन में गर्मी थी और सब्सक्राइब कभी एसी में कभी एसी से बाहर पसीना कभी कुछ तो उसके वैसे एक तुक गल्ला कराब हो गया कोल्ड हो गया उसके और सिर्दर इतनी खतर अधर माकवली दूप गर्मी और साथ में इतनी स्वेटिंग अभी मेरे कपड़ों से मतलब की स्वेटिंग की स्मेल आ रही है इतनी तगडी गर्मी थी तो अब भी शॉप पे आ था मैडिसन भी थोड़ा सा रेस्ट किया थोड़ा सा मुझे बहलो एक रिलाक्स फील कर रहा है तो उससे पहले पहले फिट होना पड़ेगा तभी ड्यूटी जा पाँगा अधरवास नहीं तो बाई साब नहीं उठा जाएगा लेकि जाना पड़ेगा क्योंकि ड्यूटी तो ड्यूटी करनी है तो चलो गाइस अभी निकलते हैं थोड़ी दिर में गर के लिए फिर मि लगया उसने बोला कि सुबह का टाइम दिया है कि सुबह 6 वजे जाकर अपकी गर में उतार दूँगा देखते हैं सुबह कब उतारता है टाइल सुबह गर पे तो अच्छे से पहुंच जाएं बस यही दुआ है तो मिलते हैं आपको कल नई दिन में नई व्लॉग के साथ और अभी के लिए गोड़ नाइट बाइबाए टेक केर शबा खेर